राज्थान की नई सरकार के गठन के बाद नई कैबिनेट मंत्री मदन दिलावर हैं, उन्होंने पदभार ग्रेंड किया हैं, संग प्रश्ट भूमी से आते हैं, भारती जन्ता पार्टी की विचारधारा यह यूं कहें कि उन भाजपा की जड़ों से जुड़े हुए हैं, अ हम गरीब को गणिश मान करके काम करेंगे, यानि जो सबसे पीछे खड़ा है, उसको धीरी दीरे आगे लाने का मारा प्रयास होगा, यानि सामाजिक दरश्टी से और आर्थिक दरश्टी से, ताकि उसका परिवार का पालन ठीक परकार से हो सके. तुष्टी करण को लेकर आपकी खबरें बहुत आती हैं, कि तुष्टी करण का शुरू से ही आप विरोध करते रहे हैं, पिछली पांच साल कॉंग्रेस सरकार रही है, कौन-कौन से ऐसे काम है जिनको लेकर आपका विरोध रहा है और उनमें बदलाव की आकांक्षा आप को या विक्ति को आगे बढ़ाना, से इसको पीछे धकिलना, मैं समझता हूँ, यह ठीक नहीं, क्योंकि इसके कारण से वो बोर्ट पालेंगे, सच्छी लोग पी रता तो पालेंगे, क्ल मिलाकर के नुक्षान होना है, महिलाओं और SCST पर काफी उत्पीडन हुए हैं, तो यह सच है, कि समाजिक दृष्टी से आर्तिक दृष्टी से अनुसुची जाती के लोग कमजोर हैं, और वो कमजोर होने कारण से उनकी बात को प्रमूंकता से सुना नहीं जाता, इसलिए दभंग लोग और सबल लोग उनके अपर अत्याचार और नाचार करते हैं, इसल तो महिलाओंकार गरीब लोग का सरक्षन बहुत होश्यक है उसको ये मान्य भज़न लाज जी की सरकार करेगी पर उसको तुष्टिकर नहीं करेगी मैंने सन 1990 में एक संकल्प किया था कि जब तक इस देश में जो एक भू भाग है जिसको कस्मीर करते हैं हम लोग वहाँ धारा 370 लाग होई है जब तक वह धारा 370 नहीं हट जाती तब तक मैं आरामदा एक बिस्तर पर नहीं सूँगा यानि दरीया चटाई का उप्योग करूंगा वह संकल्प मेरा धारा 370 समाप्ति पूरा हो गया है दूसरा संकल्प था कि जब तक स्री राम जन भूमी पर भगवान राम का भव्य मंदित नहीं बन जाता और उसमें भगवान विराजमान नहीं हो जाते जब तक मैं माला नहीं पनूँगा वह संकल्प मेरा जारी है 22 जनौरी को मेरा संकल्प पूरा होने वाला है यह बहुत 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 शुब कामना है तो यह थे मदन दिलावर जी नए नवनियुक कैबिनेट मंतरी जो अपने कारे शैली के लिए विशेश तोर पर से आने जाते हैं फिलाल अंशुल के साथ विजय वर्मा जनता दर्ब निस के लिए